ओम शांति। आज 28 अप्रैल 2022 है और आज के अव्यक्त इशारों में बाबा हमें बैलेंस बता रहे हैं। जितना शक्ति स्वरूप उतना ही निर्माण और उतना ही नम्र। तो आइए जानते हैं आज इन दोनों ही चीज़ों के बैलेंस के विषय में आज के अव्यक्त इशारों से। कोई भी चीज़ को गर्म कर नर्म किया जाता है, फिर मोल्ड किया जाता है। यहाँ भी गरमाई है शक्ति रूप और नरमाई है निर्माणता अर्थात स्नेह रूप। जिसमें हर आत्मा प्रति स्नेह होगा वही नम्रचित रह सकता है। स्नेह नहीं है तो ना रहमदिल बन सकेंगे ना नम्रचित। शक्ति रूप में है मालिकपन और नम्रता में है सेवा का गुण। तो जब यह नरमाई और गरमाई दोनों रहेंगे तब हर बात में मोल हो सकेंगे। हम सभी सच्चे सोना बनकर सोने की दुनिया में जा रहे हैं, जिसके लिए बाबा हमें समय प्रति समय शिक्षा देते रहते हैं कि प्योर गोल्ड बनना है तो अपने आप को मोल्ड करना है। तो मोल्ड हमें दो प्रकार से करना है। पहला तो हमें सर्वगुण संपन्न और सर्व शक्तियों का स्वरूप बनना है, जिसको आज बाबा ने कहा गरमाई अर्थात तेज अर्थात अंदर से शक्ति। तो दूसरा बाबा ने कहा जितना जितना गर्म होती जाती है चीज़ उतना उतना नरम होती जाती है। नरमाई या निर्माणता स्वाभाविक ही आती है, क्योंकि हमारे गुण और शक्तियाँ ये दैहिक गुण और शक्तियाँ नहीं हैं जो अहंकार दिलाएं, क्योंकि अहंकार देह अभिमान का स्वरूप है और ये शक्तियाँ आत्मिक शक्तियाँ हैं। तो जितना ज़्यादा हम आत्मिक शक्तियों से शक्तिशाली बनते जाएंगे उतना ही ज़्यादा आत्मिक गुण यानी कि ये निर्माणता नरमाई हमारे अंदर आती जाएगी। और जो इन दोनों से संपन्न होगा वही सतयुगी संस्कारों में मोल्ड हो सकता है, वही आपस में स्वभाव संस्कार के अंदर भी संस्कार मिलन कर सकता है। ये भी मोल्ड होना है। वही ईश्वरीय ढांचे में ढल सकता है, क्योंकि बाबा ने कहा है हमारा संपूर्ण स्वरूप पहले से ही कल्प पहले वाला तैयार है। तो हमें केवल उस ड्रेस को धारण करना है, हमें उसमें फिट होना है।
उसको हम बदल नहीं सकते, हमें अपने आप को बदलना है। ऐसे ही विश्व को बदलने के लिए भी पहले हमें सैंपल स्वयं बनना है। तो मोल्ड होने के बहुत सारे बाबा ने हमें अभिप्राय बताए हैं। तो ये मोल्ड होने के लिए हमें आत्मिक शक्तियों को धारण करना है और एक स्वरूप जो आज बाबा ने हमें विशेष बताया वो है स्नेह स्वरूप। जब आत्मिक स्नेह से हम आत्माएं भरपूर होती हैं तो स्वतः ही दूसरे आत्माओं की कमी कमजोरी पर हमारी दृष्टि जाती भी है तो भी रहम की, उनके प्रति घृणा की नहीं, वो नीच हैं हम ऊंच हैं ये वाली नहीं। उनकी कमज़ोरी भी कहीं ना कहीं अपनी ही कमज़ोरी लगती है, क्योंकि हम ही तो उनके पूर्वज हैं, हमें ही देख के तो उन्होंने फॉलो किया है। तो जितना जितना हम ये आत्मिक स्नेह स्वरूप बनते जाएंगे, हम सर्व आत्माओं के प्रति सहज ही रहम दिल और हर परिस्थिति में नम्रचित रह पाएंगे। ओम शांति।